Welcome back guys. तो गाइस जैसा कि आपको पता है यार बिग सेविंग डेज ऑन हो चुका है जो कि 25 से 29 जुलाई तक चलने वाला है। एंड गाइस आज की इस वीडियो में स्पेसिफिकली डील करने वाला हूँ कुछ best gaming laptop from best to beast performance जो कि आप परचेस कर सकते हो अंडर 90 के। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। मैं हूं रोहित और आप देख रहे हो Tech Roohem. सो गाइस जो सबसे पहला मॉडल मैंने लिस्ट कराया है वो है Asus TUF Gaming A17। As you can see इसमें आपको Ryzen 5 4600H processor देखने को मिलता है, अलॉन्ग विथ आपको एट जीबी की रैम एंड 512 जीबी की एसएसडी भी मिल जाती है। एंड यार बात करूँ इसमें आपको फोर जीबी की Nvidia GeForce G T X sixteen fifty देखने को मिलता है। एंड इसमें आपको 17.3 इंचेस की यार बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल रही है। तो भाई इतने कम प्राइस में इतना ज़्यादा कैसे हो गया मेरे को समझ नहीं आ रहा है। एंड गाइस इसमें आपको 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रेट भी देखने को मिल रहा है। सो गाइस ये अभी हमको लगता है कि नया नया ही आया है, तो अगर कोई परचेस करना चाहता है तो मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख लेना। एंड गाइस अगर मैं बात करूँ यार इसमें आपको 45% N T S C colour gamut and 215 nits brightness and आपको 62.5% एस आर जी बी यार वैल्यू भी देखने को मिल रही है। एंड गाइस इसमें कुछ कॉन्स की बात करूँ तो यार इस लैपटॉप में थोड़ा सा थर्मल थ्रॉटलिंग होता है, तो आप उसको कंसिडर कर लेना। अगर आप उतनी हैवी गेमिंग नहीं करते हो तो आपके लिए बेस्ट होने वाला है। एंड गाइस इसका जो वेट है यार वो 2.6 केजीज का है, तो उसे भी आप देख लेना, बिकॉज अगर आप ट्रैवलिंग करते हो तो ये वेट आपके लिए सही नहीं है। तो गाइस अगला लैपटॉप है Lenovo Ideapad Gaming 3 Ryzen 5 Core 4600H। Guys इसका जो है वो सेम कंपटीशन हो रहा है with Asus TUF Gaming A17, but यार यहाँ पर थोड़ी सी पीछे हो जाती है ये लैपटॉप एज बिकॉज इसमें आपको 15.6 इंचेस का ही डिस्प्ले देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पर आपको यार 17.3 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। So of course you can go with Asus TUF Gaming A17। बाकी यार आपको बताऊं तो लगभग सेम ही चीजें दी गई हैं, जैसे Nvidia GeForce GTX 1650 along with 120 hertz screen rate. And यार इसमें जो वेट है वो 2.2 केजीज है, तो बहुत ज़्यादा कम है। अगर आप वेट के लिए जाओगे तो भाई ये आपके लिए बेस्ट होने वाला है। इसमें आपको यार 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रेट एंड वो 215 निट्स ऑफ ब्राइटनेस देखने को मिलती है, 45% एनटीएससी कलर भी देखने को मिल जाता है। सो गाइस ओवरऑल यार मैं बात करूँ तो ये बहुत बेटर हो सकता है। एंड अगर आप कंसिडर करना चाहते हो तो यार Asus TUF वाले के साथ भी जा सकते हो। सो गाइस जो नेक्स्ट मॉडल मैंने यार सेलेक्ट करा है वो HP की तरफ से आने वाला HP Pavilion Ryzen 5, जो कि आता है यार eight GB of RAM and 512 GB SSD along with आपको यार फोर जीबी की Nvidia GeForce GTX 1650 graphics card देखने को मिलता है। एंड गाइस सबसे इंपॉर्टेंट यार यहाँ पर आपको 144 हर्ट्ज की स्क्रीन रेट देखने को मिल रही है। एंड यार इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो सिर्फ 67,000 है गाइस। इसमें आपको बहुत बेटर फीचर्स देखने को मिल रहे हैं सिर्फ इतने कम प्राइसिंग में। सो गाइस आप इसके से जा सकते हो। गाइस जैसा कि मैंने बताया Asus TUF A17 और यार इसमें आपको बस फर्क इतना है यार आपको 1650 Ti का एंड 144 हर्ट्ज का स्क्रीन रेट देखने को मिल रहा है। अलॉन्ग विथ यार आप इसका वेट देख लो, सिर्फ 2 केजी है, तो यार आपके लिए बहुत बेस्ट हो सकता है। अगर आप इसको कैरी करके कहीं पे और भी जाते हो तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। एंड गाइस अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको सिर्फ 45% का एनटीएससी कलर गैमेट देखने को मिलता है। तो गाइस इसमें आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप उतना ज़्यादा कलर एडिटिंग नहीं करते हो तो आपके लिए बेस्ट हो सकता है ये model. So guys you can of course go with it. So guys वक्त है थोड़ा सा यार बजट बढ़ाने का, तो we are just approaching the 90। So guys अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना। Acer Nitro 5 Ryzen 5 5600H जो कि आता है यार four G B of Nvidia GeForce R T X thirty fifty configuration के साथ। एंड गाइस इसमें अगर बात करूँ तो एट जी बी ऑफ़ रैम मिल जाता है, one T B H D D and two fifty six G B S S D भी देखने को मिलती है। एंड गाइस इसमें आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का स्क्रीन रेट देखने को मिलता है। वेट की बात करूँ तो ये सिर्फ टू पॉइंट फोर के है, तो इसको एवरेज मान सकते हो गेमिंग लैपटॉप के हिसाब से। गाइस अगर प्राइसिंग की बात करूँ तो एटी फाइव थाउजेंड है। एंड गाइस ये पहला ऐसा लैपटॉप है जो कि एटी फाइव थाउजेंड में आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी को दे रहा है। अभी तक ऐसे मार्केट में दूसरे लैपटॉप्स नहीं है, तो अगर आप आर टी एक्स के साथ जाना चाहते हो तो यार ये one of the best models हो सकता है। सो गाइज हम लोग अभी सबसे लास्ट लैपटॉप को डील कर रहे हैं एंड यार इसकी जो प्राइसिंग है वो नाइन्टी थाउजेंड है। सो गाइज ये है HP Pavilion Ryzen seven five eight double zero H processor along with यार आपको सिक्सटीन जी बी की मेमोरी देखने को मिलती है, five and twelve G B S S D and यार फोर जी बी की आपको Nvidia GeForce R T X thirty fifty configuration भी देखने को मिलता है। सो गाइज अगर मैं बात करूँ Acer Nitro 5 में तो इसमें आपको सिर्फ एटी फाइव थाउजेंड की प्राइसिंग है, बट इसमें आपको Ryzen 5 देखने को मिलता है। वहीं पर यार HP Pavilion Ryzen 7 में आपको Ryzen 7 का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। सो गाइज यहाँ पर दोनों में ही वन फोर्टी फोर हर्ट्ज है, तो of course you can go for it. And guys weight की बात करूँ तो टू के जीज बहुत कम वेट है। बात करूँ तो इसमें आपको हंड्रेड परसेंट एस आर जी भी देखने को मिलता है एंड यार seventy two percent N T S C colour gamut भी है। तो गाइज अगर आप ग्राफिक्स डिजाइनिंग करते हो तो यार आप इसके साथ जा सकते हो, बिकॉज ये आपको अच्छी खासी कलर एक्यूरेसी देने वाला है। तो गाइज ये थे कुछ किफायती लैपटॉप्स, तो कैसा लगा आप लोगों को? So guys as you can see यार यहाँ पर मेरे पास में Zebronics Zeb clash है जो कि मैंने अभी परचेस करा है। तो गाइज ये आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव हंड्रेड पे मिल रही है, तो अगर कोई परचेस करना चाहता है यहाँ पर आपको छत्तीस सौ के डी पी आई देखने को मिलती है। अगर कोई इसका रिव्यू देखना चाहता है तो चैनल पर मिल जाएगा। एंड गाइज एक और भी माउस है, तो एज यू कैन सी यार मैंने इसको परचेस किया था फर्स्ट टाइम, बट मैंने इसे रिटर्न कर दिया एज बिकॉज इसमें कुछ डिफेक्ट था। एंड बाकी आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो, ये सिर्फ फोर फिफ्टी के है। एंड गाइज इसमें आपको थर्टी टू हंड्रेड डी पी आई देखने को मिल जाता है। सो गाइज ये था कुछ गेमिंग के रिगार्डिंग यार बेस्ट एसेसरीज, तो आपको जो भी सभी पसंद है आप जाके परचेस कर सकते हो। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हैव अ गुड डे।